आ गया ना मुँह में पानी। Hello friends, जोहार आप सभी को मेरा ट्वीट्स 26 में आप सभी का स्वागत है। मैं शैलजा आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ फिर से एक नई सी रेसिपी जिसका नाम है Rohu Fish Tawa Fry. जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम लोग रोहू फ़िश बनाने वाले हैं और उसे हम तवा फ्राई करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देर किए इस सुपर सी डिश की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने दो रोहू फ़िश ली हुई है फ्रेंड्स और मैंने इसे मार्केट से ही साफ़ करवा लिया था फ्रेंड्स। अगर आप रोहू मछली को घर में साफ़ करना जानते हैं तो आप घर पे इसे साफ़ कर लीजिए, नहीं तो आप मार्केट से ही इसे क्लीन करा करके ले आएँ। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन बार मछली को वॉश कर लिया फ्रेंड्स। अब सीधे चलते हैं इसकी मैरिनेशन करने। तो यहाँ मछली के ऊपर हम लोग कुछ मसाले डालने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। उसके बाद मैं डालूँगी इसमें एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। एक चम्मच ज़ीरा पाउडर। उसके बाद मैं डाल रही हूँ एक चम्मच चाट मसाला। अब एक चम्मच जाएगा इसमें कॉर्नफ्लोर। उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें नींबू। आप करीब एक से दो चम्मच नींबू इसमें डालिए फ्रेंड्स। अब सारे मसालों को मछली में अच्छी तरह से मिला लीजिए, जैसा मैं कर रही हूँ। तो यहाँ सारे मसाले मिल चुके हैं और इस मैरिनेशन को फ्रेंड्स हमें कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रखना है और अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे आधे घंटे के लिए भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर जो मैरिनेशन के लिए मैंने मसाले बताए हैं आपको, ये सिर्फ दो फ़िश के लिए हैं। अगर आप ज़्यादा मछली बना रहे हैं तो आप मसाले बढ़ा भी सकते हैं। तो यहाँ आधा घंटा हो चुका है फ्रेंड्स और मैंने तवा को गर्म कर दिया है और उसमें डाल दिया है सरसों का तेल। आप सरसों के तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लें ताकि इसका कच्चापन चला जाए। अब मैं एक एक करके दोनों मछली को तवे पे डाल दूँगी इस तरह से फ्रेंड्स। मैरिनेशन किए हुए फ़िश का मसाला बॉल में थोड़ा सा बच गया है तो मैं फ़िश के ऊपर थोड़ा सा इसे लगा ले रही हूँ। आपको बहुत ज़्यादा मसाला इसके ऊपर नहीं डालना है फ्रेंड्स, इस तरह से आप लगा लीजिए। और फ़िश को फ्राई करने का सबसे अच्छा तरीका ये है फ्रेंड्स कि आप इसे एक तरफ से अच्छी तरह से पका लीजिए। यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कलछी से मैं इसे हिलाने की कोशिश कर रही हूँ, फ़िश आसानी से नहीं हिल रही है। तो इसका मतलब ये है कि ये एक तरफ से पका नहीं है। और ये देखिए, थोड़ी देर के बाद हिलाने से मछली जो है अच्छी तरह से हिलने लगी है। तो इसका मतलब ये है कि ये एक तरफ से फ्राई हो चुकी है। तो आप इसे पलट लीजिए। यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मछली के ऊपर कितना अच्छा कलर आया है और ये कितनी क्रिस्पी लग रही है। तो दूसरी मछली को भी मैं पलट देती हूँ।
और फ्रेंड्स, तवे पे आप इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें और धीरे धीरे से इसे इस तरह से दबा सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है इसके ऊपर। तो तवे पे फ्रेंड्स अक्सर ये होता है कि तवे पे जो तेल होता है वो साइड में ज़्यादा चला जाता है, तो मछली को आप किनारे पे करके इस तरह से इसे फ्राई कर सकते हैं। और इस तरह से मसाला जो है फ्रेंड्स, आप मछली में इस तरह से दबा दीजिए उसे, ताकि मसाला बिखरे ना। और मछली को हम लोग दो से तीन बार इसी तरह से पलट करके पका लेंगे। फ्रेंड्स, जैसे जैसे आप मछली को पकाते जाएंगे आप देखेंगे कि मसाला तवा पे बिखरना बंद हो जाएगा। तो आपको इसे बहुत धीरे से ही पकाना है, इस तरह से जैसा मैं कर रही हूँ। और आप मछली को इस तरह से दो से तीन बार जैसा मैंने बताया आप पलट करके दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए। अगर आप बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम में इसे फ्राई करेंगे तो होगा क्या फ्रेंड्स कि बाहर से तो ये अच्छे से क्रिस्प हो जाएगी लेकिन अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो इसीलिए फ्रेंड्स आप इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पकाएं और इसे फ्राई करने में कम से कम आपको 10 से 15 मिनट लो फ्लेम पर लग सकते हैं। तो ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है फ़िश। तो फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है फ्रेंड्स, और लग रही है ना हमारी रोहू फ़िश बिल्कुल टेस्टी। इसी तरह से फ्रेंड्स आप तवे पे फ्राई करके इसे बना सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगती है और यमी होती है, जल्दी बन भी जाती है। तो यहाँ इसकी सर्विंग मैंने कर ली है। थोड़ा सा खीरा डाला है मैंने और मिर्च डाली है फ्रेंड्स, एक लाल मिर्च, हरी मिर्च। आप इसे कोई भी चटनी, प्याज, सैलड के साथ एंजॉय करें। और ये स्टार्टर के लिए भी बहुत अच्छी डिश है फ्रेंड्स। अगर आपके घर पे मेहमान आते हैं या आपके घर में पार्टी हो, कोई भी ओकेज़न हो, तो आप इस डिश को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। आज की वीडियो आपको कैसी लगी फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि आगे भी मैं ऐसी यमी और डिलीशियस रेसिपीज़ आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी फ्रेंड्स। और जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो जो लाल बटन है वहाँ पे क्लिक कर लीजिए। Thank you.